Hello friends and dear students, हमने पिछले साल एक वीडियो अपलोड किया था आपके फार्मास्यूटिकल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के सिलेबस से, जहां पे हम Absolute Configuration जो कि आर और एस कॉन्फ़िगरेशन का होता है उसको जानने की कोशिश की थी, उसको बताने की कोशिश की थी कि क्या क्या इसके रूल्स हैं और किस तरीके से हम आर और एस कॉन्फ़िगरेशन को लिखते हैं, जिसे हम लोग Absolute Configuration के नाम से भी जानते हैं। तो उसमें कई सारे वीडियो, उस वीडियो में कई सारे कमेंट्स आए हुए हैं जिसमें कई बार बच्चों को कंफ्यूजन हो रहा हुआ है कि अगर Fischer projection में अगर हम किसी भी मॉलिक्यूल जो कि जो कि एक कायरल का मॉलिक्यूल है उसका अगर Absolute Configuration लिखना चाहते हैं तो कैसे लिखेंगे। तो उसी को उस केवल उस पोर्शन पर उस क्वेश्चन का आंसर करने के लिए मैं ये वीडियो लेके आ रहा हूँ, जहां पर हम लोग किसी भी कायरल मॉलिक्यूल के Absolute Configuration को अगर वो Fischer projection में लिखा हुआ है तो किस प्रकार से बता पाएंगे कि वो आर कॉन्फ़िगरेशन का है या फिर एस कॉन्फ़िगरेशन का है। तो ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए होने वाला है, इसको आप पूरा देखिएगा तो आपके सारे कंफ्यूजन जो है वो दूर हो जाएंगे। मैं हूं Dr. Parjanya Shukla, चलिए शुरू करते हैं। तो शुरू करने से पहले हमें जानना होगा what is Fischer projection. एक छोटा सा रिकैप ले लेते हैं, हमने पहले भी इस पर बात की है। Fischer projection जो है वो किसी भी कायरल मॉलिक्यूल को थ्री डायमेंशनल स्पेस में प्रदर्शित करने का एक बहुत ही सिंपल सा तरीका है, जहां पर हम दो लाइनें लेते हैं, एक तो सीधी लाइन लेते हैं और एक जो है हमारी हॉरिजॉन्टल लाइन होती है। इसे हम लोग कहते हैं वर्टिकल लाइन, इसे बोलते हैं हॉरिजॉन्टल लाइन। जैसे एक एग्जांपल ले लेते हैं, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि दो लाइनों को हमने लिया है, एक सीधी खड़ी की है और एक लेटी हुई लाइन है, जिसे हम लोग इसे वाली लाइन को हम लोग हॉरिजॉन्टल बोलते हैं और इस वाली लाइन को हम लोग वर्टिकल बोलते हैं। अब ये लाइनें, दोनों लाइनें जिस जगह पर एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रही हैं, जहां पर एक दूसरे को ये काट रही हैं, वहां पर एक कायरल कार्बन को प्रदर्शित करती हैं। ये हमारा कायरल सेंटर है या कायरल कार्बन है। What is chiral carbon? Chiral carbon वो कार्बन होता है जिस पर चार डिफरेंट ग्रुप्स लगे हों, अलग अलग ग्रुप लगे हों अगर किसी कार्बन पर, तो उसे हम लोग कायरल कार्बन और उस सेंटर को हम लोग कार्बन कायरल सेंटर बोलते हैं उस मॉलिक्यूल में, जैसा कि यहाँ पे दिखाई दे रहा है। अब आप देखिए यहाँ पर ए, बी, सी और डी चार अलग अलग ग्रुप लगे हैं, चार अलग अलग कलर से भी लगे हुए हैं ताकि समझने में आए कि ये चार डिफरेंट ग्रुप्स हैं और इस कार्बन पर लगे हैं, इसीलिए इसे कायरल सेंटर बोल रहे हैं। अब हमें ये जानना है कि ये लाइन का क्या मतलब है। तो जो ये वर्टिकल लाइन होती है, इस पर जो भी ग्रुप लगे होते हैं, जो भी व्यक्ति इसको देख रहा है उससे दूर लगे होते हैं। यानी अगर आप इसको पेपर पे ड्रॉ कर रहे हैं तो जो ये पेपर है या जो ये स्क्रीन आप देख पा रहे हो, इससे ये बिलो the plane चला गया है, यानी ये स्क्रीन के पीछे चला गया है या आपके पेपर के नीचे की तरफ जुड़ा हुआ है। जैसे मान लेते हैं ये हमारी जो कलम है, ये हमारा पेपर है, तो ये जो ग्रुप लगा हुआ है वो नीचे चला गया है या हमसे दूर है, यानी आपको सीधे नहीं दिख रहा, जो देखने वाला है उससे दूर की तरफ जा रहा है, उससे पीछे की तरफ जा रहा है। तो ये वर्टिकल लाइन जो होती है वो क्या बताती हैं, जो ये नीचे वाली लाइन दिख रही है आपको दिख रहा हुआ है, वर्टिकल एक्सिस जो होती है वो ये pointing away from the viewer होती है, या सिंपल शब्दों में हम कह सकते हैं बिलो the plane होती है, स्क्रीन के अंदर की तरफ है या पेपर से नीचे की तरफ लगी हुई है, और इसे हम डैश लाइन के थ्रू प्रदर्शित करते हैं। कहने का मतलब अगर हम विड्थ फार्मूला में बता रहे होते तो ये जो वर्टिकल लाइन है इसे हम लोग डॉटेड या डैश लाइन से दिखाते हैं। ठीक है, ये क्या मतलब है कि हम सही से इसको देख नहीं पा रहे हैं, क्योंकि हमसे दूर है तो हम सही से देख नहीं पा रहे हैं, इसीलिए हम डॉटेड लाइन से इसको बनाते हैं। जैसे कि यहाँ पर ए और सी ये दो जो ग्रुप हैं वो डॉटेड लाइन से हमको दिखाने चाहिए। नेक्स्ट दूसरा जो है, ये जो हमारा हॉरिजॉन्टल लाइन है इसका क्या मतलब है? हॉरि अगर दो ग्रुप आपसे दूर लगे हुए हैं तो दो ग्रुप आपकी तरफ लगे होंगे, प्लेन के ऊपर लगे होंगे। यानी हॉरिजॉन्टल लाइन पे जो ग्रुप्स लगे होते हैं वो व्यूअर की तरफ होते हैं, जो व्यक्ति देख रहा है उस मॉलिक्यूल को उसकी तरफ है, या हम सिंपल शब्दों में कह सकते हैं एबव the plane है, यानी प्लेन के ऊपर है, कागज के ऊपर लगा हुआ है, आपकी स्क्रीन के ऊपर लगा हुआ है, आपकी तरफ पॉइंटेड आउट। जैसे ये पेन है तो ये आपकी तरफ पॉइंटेड आउट हो रही है, इसको हम लोग बोलते हैं पॉइंटेड टूवर्ड्स the viewer. और इसे जब हम लोग विड्थ फार्मूला में दिखाते थे तो हम इसे जो है गाढ़ी लाइनों से दिखाते थे, यानी कि एक एक जो है गाढ़ी लाइन बनानी होती है और उस पर इन ग्रुप्स को हम लोग क्या करते हैं, दिखा देते हैं। जैसे कि बी जो है और डी जो है, ये दोनों जो है वो गाढ़ी लाइन से दिखा रहे हैं क्योंकि ये दोनों उठे हुए हैं और व्यूअर की तरफ हैं। ए और सी कहाँ है, वो नीचे की तरफ लगा हुआ है अगर किसी कायरल सेंटर पर देखते हैं तो। अब इस तरीके से डॉटेड या विड्थ फार्मूला में हम Fischer projection को जनरली नहीं लिखते, हम इस तरीके से ही लिखते हैं जैसा कि यहाँ पर लिखा हुआ है, एक जैसी लाइन बनाते हैं। वर्टिकल लाइन का मतलब हो गया अवे फ्रॉम the viewer और हॉरिजॉन्टल लाइन का मतलब हो गया टुवर्ड्स the viewer, जो व्यक्ति देख रहा है उसकी तरफ। तो ये आपको समझ में आ गया। अब आगे बढ़ते हैं। तो अब आगे बढ़ ही रहे हैं तो Absolute Configuration क्या होता है ये भी जान लेते हैं। एक पूरा वीडियो मैंने किया हुआ है दो पार्ट में, जहां पे हम Absolute Configuration, can इनगॉल्ड या प्रायोरिटी जो रूल्स हैं उनके ऊपर पूरा डिटेल में वीडियो किया हुआ है, तो उसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देंगे, बट एक रिकैप हम लोग यहाँ पे लेंगे। तो Absolute Configuration जो है वो किसी भी एटम या किसी भी मॉलिक्यूल में जो उनका जो एटम्स का या ग्रुप्स का थ्री डायमेंशनल स्पेस में, यानी जो हमारा आ, कोई भी चीज़ है जो उसकी लंबाई, ऊंचाई, मोटाई हर चीज़ जैसे हो रही है वैसे ही मॉलिक्यूल्स की भी होती है। तो किसी भी मॉलिक्यूल में जो एटम्स लगे हुए हैं कायरल खा, खास करके मॉलिक्यूल में जो चारों एटम लगे हैं वो थ्री डायमेंशनल स्पेस में किस प्रकार से अरेंज है ये बताने का जो तरीका है उसे हम लोग Absolute Configuration बोलते हैं। यहाँ पे एक कुछ सेट ऑफ रूल्स हैं जिनकी वजह से हम किसी भी कायरल सेंटर पे जो भी ग्रुप्स लगे हैं उनकी रिलेटिव पोजीशंस को आ, उनके रेफरेंस में हम डिस्क्राइब कर सकते हैं कि वो अबव the plane है कि बिलो the plane है, और एग्जैक्ट पोजीशन जो है वो उनकी बता सकते हैं। इन एग्जैक्ट पोजीशंस को कॉन्फ़िगरेशन में बताने के लिए दो तरीके के हम कॉन्फ़िगरेशन यूज करते हैं, एक तो रिलेटिव, एक तो एब्सोल्यूट। रिलेटिव में हम डी और एल, कैपिटल डी और कैपिटल एल का प्रयोग करते थे, जिसमें हम ग्लिसरल्डिहाइड के साथ मॉलिक्यूल को रिलेट करके बताते थे। बट एब्सोल्यूट पे हम किसी के साथ कोई रिलेशनशिप नहीं करते हैं, और जो सबसे कॉमन मेथड है Absolute Configuration को बताने का उसे हम कैपिटल आर और कैपिटल एस कॉन्फ़िगरेशन बोलते हैं।
ये जो कॉन्फ़िगरेशन बताने का तरीका है वो Cahn Ingold Prelog priority rules या simple set of priority rules के ऊपर जो है वो डिसाइड किया जाता है। सेट ऑफ प्रायोरिटी रूल्स ये तीन साइंटिस्टों ने मिलकर के दिया था, इसीलिए इनके नाम पर इसे हम लोग प्रायोरिटी रूल्स के नाम से इसको जानते हैं। ये हम पहले इस पे वीडियो कर चुके हैं और आपको सारा बता रखे हैं। अगर हम एकदम साधारण शब्दों में कहें कि ये कैसे हम लोग इसको कैलकुलेट करते हैं, तो एक एग्जाम्पल ले लेते हैं हम लोग टू ब्रोमो ब्यूटेन का। आर को अभी आप छोड़ दीजिए, दूसरे पोजीशन पर कायरल ग्रुप है और उसका जो कॉन्फ़िगरेशन है वो आर है, वो कैसे आ रहा है वो मैं आपको बताने जा रहा हूं। तो जो Cahn Ingold Prelog system priority rules होता है उसमें सिंपल शब्दों में जो भी कायरल कार्बन है उस पर जो भी एटम जुड़ा हुआ है उस एटम का हम लोग एटॉमिक नंबर देखते हैं। जिसका एटॉमिक नंबर ज्यादा होता है उसको प्रायोरिटी वन देते हैं, उससे कम वाले को दो, उससे कम वाले को तीन और सबसे कम वाले को चार दे देते हैं। जैसे इस एग्जांपल में अगर आप देखिए टू ब्रोमो ब्यूटेन के, तो आप देख रहे हैं ये दूसरे नंबर का जो कायरल कार, सॉरी कार्बन है, ये हमारा एक कायरल कार्बन है और इस पर ये जो बी ये अच्छा ये Fischer projection में नहीं लिखा है, ये विर्ट्ज फॉर्मूला में लिखा हुआ है, फिर हम आगे Fischer projection में भी देखेंगे। तो ये जो आप देख रहे हैं बी आर, क्योंकि बी आर का एटॉमिक नंबर कितना होता है थर्टी फाइव, तो ये हमारा प्रायोरिटी रूल में कहाँ होगा, ये नंबर वन प्रायोरिटी का हो गया। नंबर टू प्रायोरिटी में अब देखिए दो जगह पर दो ग्रुप एक जैसे लगे हैं, इस कार्बन पर इधर भी एक कार्बन लगा है और इधर भी कार्बन लगा है। कार्बन का एटॉमिक नंबर छह होता है, दोनों जगह बराबर है। तब इसी फॉर्मूला में जो ये रूल्स थे इसमें एक बात और कही कि अगर सेम एटम दो लगे हों तो उसके बगल वाले एटम को भी देखा जाता है कि कौन सा लगा है। तो अगर आप इस कार्बन को देखिए तो इसमें इसके बाद हाइड्रोजन्स लगे, बट इस कार्बन में एक और कार्बन लगा हुआ है, इसीलिए ये दूसरे पोजीशन पर चला जाएगा। ये हमारा क्या होगा, सेकंड प्रायोरिटी का होगा। ये जो हमारा ये थर्ड प्रायोरिटी का हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे कार्बन है, जबकि हाइड्रोजन सबसे छोटा है, उसका एटॉमिक नंबर एक होता है, इसीलिए इसकी प्रायोरिटी क्या होगी, फोर हो जाएगी। तो इसकी हमने प्रायोरिटी सेट कर ली और यही Cahn Ingold Prelog priority rules कहलाते हैं। अब हमको करना क्या है, सिंपली हम एक से दो की तरफ, दो से तीन की तरफ चलते हैं, यानी एक से तीन की तरफ आपको बढ़ना है। तो हम एक से तीन की तरफ बढ़ते हैं इस तरीके से एरो लगा करके। तो जब हम एक से तीन की तरफ एरो जब लगा रहे थे तो जो इसका मूवमेंट है अगर वो क्लॉकवाइज हो रहा है, जैसे घड़ी चलती है, या राइट डायरेक्शन में, देखिए राइट डायरेक्शन में दिख रहा है आपको, ये जो अभी हमने तीर बनाया है ये कैसा दिख रहा है, राइट डायरेक्शन में दिख रहा है या फिर क्लॉकवाइज दिख रहा है। तो अगर क्लॉकवाइज या राइट डायरेक्शन में होता है तो उसे हम लोग आर कॉन्फ़िगरेशन बोलते हैं। और अगर वो एंटी क्लॉकवाइज हो जाए, जैसे एक और एग्जांपल ले लेते हैं, चलिए इस एग्जांपल में भी हम लोग पहले नंबरिंग करते हैं, तो जो प्रायोरिटी हमारी होगी उसमें हमको देखना पड़ेगा। तो ये देखिए यहाँ पर इस कार्बन से पहले तो ओ जुड़ा हुआ है, यहाँ पर सी जुड़ा हुआ है, यहाँ पे सी जुड़ा हुआ है और यहाँ एच जुड़ा हुआ है। तो ओ का जो एटॉमिक नंबर है ऑक्सीजन का वो आठ होता है, जबकि कार्बन का छह होता है। तो इसमें से सबसे बड़ा प्रायोरिटी ग्रुप कौन सा है, यही वाला हो गया, ये हो गया एक, ठीक है। इसके बाद इन दोनों में फिर से टाई हो गया क्योंकि ये दोनों छह छह हैं, तो इसके बगल वाले में देखना है। जब हम इसके बगल वाले में देख रहे हैं तो यहाँ पे देख रहे हैं कि दो हाइड्रोजन के साथ यहाँ पर एक ऑक्सीजन लगा हुआ है, यहाँ पे भी एक ऑक्सीजन लगा हुआ है, लेकिन जो सी एच ओ ग्रुप होता है उसमें ऑक्सीजन डबल बॉन्डेड होता है। तो इसी जो इनका रूल था, इस रूल में कहा गया अगर कहीं पर डबल बॉन्ड है तो उसे हम लोग दुगना कर लेंगे, दो बार मान लेंगे। तो यहाँ पर एक बार है, यहाँ पर दो बार मान लिया, यहाँ पे एक ओ है, यहाँ पे डबल बॉन्डेड ओ है, तो ये वाला बड़ा है, तो इसकी प्रायोरिटी क्या हो जाएगी दो, यहाँ पे इसकी प्रायोरिटी क्या हो जाएगी तीन, और ये फिर से हाइड्रोजन ही है तो ये हो जाएगा चार। अब हमको फिर से वही करना है, एक से तीन की तरफ मूव करना है। तो हम एक से तीन की तरफ क्या कर रहे हैं, मूव कर रहे हैं। तो जब हम एक से तीन की तरफ मूव कर रहे हैं तो इस बार जो हमारा मूवमेंट हुआ, जो डायरेक्शन हुआ, वो क्लॉकवाइज था। आप अपनी घड़ी देखिएगा तो इसी प्रकार से आपकी क्लॉक जो है वो घूमती है। ये क्या हो गया, clockwise, sorry anti anti clock हो गया ये। आपकी जो घड़ी थी वो पिछले वाले इस इस एग्जाम्पल में क्लॉकवाइज घूम रहा था, यहाँ पे क्या घूम रहा है, एंटी क्लॉकवाइज घूम रहा है, घड़ी से उल्टी दिशा में घूम रहा है, या फिर आप बोल सकते हो कि लेफ्ट साइड में घूम रहा है। तो लेफ्ट साइड में घूम रहा हो या एंटी क्लॉकवाइज घूम रहा हो तब उसे हम लोग एस कॉन्फ़िगरेशन बोलते हैं। तो इसका पूरा नाम, और आई यू पी ए सी नॉमेनक्लेचर में से हमें लिखना भी पड़ता है, तो इसे हम लिख रहे हैं टू are to bromobutene, इसे लिख रहे हैं two S two three dihydroxy propanal. तो ये जो है नाम में भी हम इस कॉन्फ़िगरेशन को बताते हैं। तो एक सिंपल शब्दों में कह लीजिए, आर और एस जो है, आर का मतलब होता है रेक्टस और जो एस का मतलब होता है सिनिस्टर, ये दोनों लैटिन वर्ड हैं। और रेक्टस का मतलब होता है राइट साइड, सिनिस्टर का मतलब होता है लेफ्ट। और इसीलिए जो है अगर हम प्रायोरिटी में वन से, ये आप देख रहे हैं ये वन से हम लोग चल रहे थे, फोर से नहीं चल रहे हैं, ये वन से चल रहे हैं, ये वन से टू थ्री की तरफ जब चल रहे हैं तो राइट साइड डायरेक्शन में चल रहा है, इसीलिए आर कॉन्फ़िगरेशन हुआ। और अगर वन से थ्री जो है हम जा रहे हैं लेफ्ट साइड में पड़ रहा है तो उसे हम लोग एस कॉन्फ़िगरेशन के रूप में जान रहे हैं। तो ये एस कॉन्फ़िगरेशन हो गया, ये वाला आर कॉन्फ़िगरेशन हो गया। अब ध्यान रखने वाली बात यह है कि जो ये हमारा फोर्थ प्रायोरिटी ग्रुप होता है ये हमें हमेशा हमसे दूर होना चाहिए, यानी जो व्यूअर है उससे दूर होना चाहिए, बिलो the plane होना चाहिए, बीच में इस रोटेशन के आना नहीं चाहिए। इसको हम अवॉइड करते हैं, इसको हम मानते नहीं है अगर ये हमसे दूर है। अब इसी से कहानी हमारी आगे की शुरू होती है। तो अब हम आते हैं अपने मेन टॉपिक पे, that is determination of R and S configuration in Fischer projection. तो जैसे आपके सामने ये एग्जाम्पल एक हमने दे दिया। अब इस एग्जाम्पल में अगर हमको लिखना हो कि क्या, क्या नाम है इसका, आर कॉन्फ़िगरेशन है कि एस कॉन्फ़िगरेशन, अगर हमको बताना हो तो हम कैसे बताएंगे। तो इसका नाम आपको आई यू पी ए सी नॉमेनक्लेचर मैंने पढ़ाया, अगर आप ध्यान से देखिए तो ये तीन कार्बन की चेन है, यह है कार्बन नंबर वन, यह है टू और ये है थ्री। अब इन तीनों को अगर आप ध्यान से देखिए तो इस पे यहाँ पर एल्डिहाइडिक ग्रुप लगा हुआ है, यहाँ पर हाइड्रोक्सी लगा हुआ है। प्रायोरिटी लिस्ट, जो ग्रुप की प्रायोरिटी लिस्ट है जो पहले आप पढ़ चुके हैं I U P A C rules में, उसमें आप जानते हैं कि जो एल्डिहाइड ग्रुप होता है वो हाइड्रोक्सी ग्रुप से ऊपर होता है, तो इसी वजह से हमको जो है इसका नाम जो है वो एल्डिहाइड के हिसाब से लिखना पड़ेगा। तो इसका नाम क्या हो जाएगा, यहाँ पर देख रहे हैं कार्बन नंबर दो पे ही दोनों ग्रुप लगे हैं, तो ये हो जाएगा two bromo two chloro one hydroxy propanal. तो ये जो हमारा एग्जाम्पल है, यहाँ पर कार्बन नंबर टू जो है वो एक कायरल कार्बन है, ये देखिए कायरल कार्बन है। अब हमको सबसे पहला काम क्या करना है कि कायरल सेंटर को पहचानना है। तो यहाँ पे तीन कार्बन तो है लेकिन कार्बन नंबर दो ही कायरल है, बाकी कोई कायरल नहीं है, क्योंकि कार्बन नंबर दो पे चार डिफरेंट ग्रुप्स जो है वो लगे हुए हैं। किसी मॉलिक्यूल में एक से ज्यादा भी हो सकते हैं और हर जगह की फिर हमको कॉन्फ़िगरेशन बतानी होती है। नेक्स्ट, अगर अब हम चाहते हैं कि हमसे कोई गलती ना हो तो हम सबसे पहला काम क्या करें, जो हमारे हॉरिजॉन्टल लाइन पे ग्रुप्स हैं उनको हम लोग विड्थ लाइन के द्वारा यानी कि गाढ़े लाइन के द्वारा लिख करके ये दिमाग में रख लें कि ये हमारी तरफ आ रहे हैं या अबव the plane है। तो जैसे यहाँ पे देखिए इस सी और बी आर को क्या कर लिया गया, गाढ़ी लाइन के द्वारा लिख लिया गया, यानी कि ये दोनों को विड्थ लाइन के द्वारा दिखाया गया, विड्थ लाइन के द्वारा दिखाया जा रहा है और ये बता रहा है कि जो सी एल है और ये बी आर ये किसकी तरफ पॉइंटेड आउट है, ये देखने वाले की तरफ है, आपकी तरफ है या फिर अबव the plane है। अब आइए हम लोग प्रायोरिटी रूल से इनकी प्रायोरिटी सेट करते हैं सब समस्त ग्रुप की। तो यहाँ पे देखिए एक दो तीन चार, चार ग्रुप लगे हुए हैं। बी आर की जो एटॉमिक नंबर है वो पैंतीस होता है, इसीलिए ये क्या होगा हमारा फर्स्ट प्रायोरिटी ग्रुप हो जाएगा। सी एल का जो एटॉमिक नंबर है वो सेवनटीन है, इसीलिए ये दूसरे नंबर पे आ जाएगा। यहाँ पे और यहाँ पे दोनों जगहों पे कार्बन है, कार्बन के साथ यहाँ पर एक ऑक्सीजन है और यहाँ पे कार्बन के साथ डबल बॉन्डेड ऑक्सीजन है। तो जैसा पिछले में भी बताया था, ये हो जाएगा हमारा प्रायोरिटी नंबर थ्री और ये वाला हो जाएगा प्रायोरिटी नंबर फोर। तो प्रायोरिटी नंबर फोर अगर वर्टिकल लाइन पे आ रहा है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि वर्टिकल लाइन जो है वो हमसे दूर है। ये हो गया हमारा स्टेप नंबर वन, जहां पर हमको कायरल सेंटर पहचानना है और उसके बाद हॉरिजॉन्टल लाइन पर जो विड्थ लाइन है उनको एक साथ करना है। स्टेप नंबर टू में हम प्रायोरिटीज जो है वो सेट करते हैं, जैसे कि अभी हमने किया था, फिर से एक बार कर लेते हैं। ये हमारा स्टेप नंबर टू होगा, जहां पे हमने इसको क्या कहा, ये प्रायोरिटी नंबर वन है हमारा, ये प्रायोरिटी नंबर टू है, ये हमारा प्रायोरिटी नंबर थ्री हो गया और ये प्रायोरिटी ग्रुप नंबर फोर हो गया। जब आप प्रायोरिटी सेट कर ले, वन टू थ्री फोर आप कर लिए, यहां तक काम आपका हो गया can in log P log system या प्रायोरिटी रूल्स के ऊपर, तब हम आगे बढ़ते हैं। अब हमको कुछ नहीं करना, हमको सिंपल एक से तीन की तरफ चलना होता है। तो हम एक से तीन की तरफ दो से होकर के जाएंगे। तो हम देखिए यहां से चल रहे हैं वन टू और थ्री। तो वन टू थ्री जब हम चले तो हम क्या चल रहे हैं, आप देख पा रहे हैं कि ये क्लॉकवाइज डायरेक्शन में चल रहा है या राइट डायरेक्शन में चल रहा है। तो अगर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में चल रहा है, राइट साइड डायरेक्शन में चल रहा है, तो ये क्या होगा, आर कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगा। और अगर ये एंटी क्लॉकवाइज चल रहा होता, लेफ्ट साइड में जा रहा होता, तो उसे हम लोग एस कॉन्फ़िगरेशन बोल रहे होते, ये हम सभी को मालूम है। लेकिन ये जो तीर जिस साइड चले और उसी को तुरंत आर और एस बोल दिया, इसके लिए एक बहुत खास बात है कि अगर लोवेस्ट प्रायोरिटी ग्रुप जो है वो आपसे दूर है या वर्टिकल पोजीशन पे है, जैसा कि यहाँ पे दिख रहा है, ये जो लाइन थी वर्टिकल वाली उस पे हमारा फोर्थ वाला जो ग्रुप है वो पाया जा रहा था, तो हमको कुछ नहीं करना है, कोई बदलाव इस स्ट्रक्चर में नहीं करना, सीधे हमको अपनी एरो घुमानी है। और अगर एरो राइट साइड घूम रही है तो आर कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगा, लेफ्ट साइड घूमेगी तो एस कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगा। यहाँ राइट साइड घूम रही है इसीलिए ये आर कॉन्फ़िगरेशन के अंतर्गत आ रहा है। इसमें ध्यान देने वाली बात यह है कि अगर लोवेस्ट प्रायोरिटी ग्रुप आपका वर्टिकल पोजीशन पर है तो कुछ नहीं करना है आपको, यानी कि वो आपसे दूर है, ये पीछे है, बिलो the plane है, तो हम सिंपल क्या करेंगे, लाइन को वन से दो से तीन की तरफ तीर को ले जाएंगे, एरो को घुमाएंगे, और अगर उसकी डायरेक्शन जो है वो क्लॉकवाइज आती है एरो की तो आर कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगा, और अगर जो एरो है उसकी डायरेक्शन एंटी क्लॉकवाइज है तो एस कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगा। ये विट्स फार्मूला में सॉरी fischer projection में कोई बदलाव किए बिना हम सीधे जो है वो यहाँ पर कर लेते हैं। प्रॉब्लम तब आती है जब हमारा फोर्थ का जो ग्रुप है वो इस लाइन पर पड़ा हो, यानी हमारी तरफ हो। अब आप देखिए, आपको एक से तीन की तरफ जाना है और चार चार को इग्नोर करना है, लेकिन चार अगर आपके सामने है तो उसको इग्नोर करने में दिक्कत आएगी, प्रॉब्लम होगी, घूमने में दिक्कत होगी। तब हमको कैसे निकालना है वो हमको ध्यान देना होगा। यानी कि अगर लोवेस्ट प्रायोरिटी ग्रुप जो है वो हॉरिजॉन्टल पोजीशन पे है, देखिए यहीं पे प्रॉब्लम शुरू हो रही है, इसी से आपके क्वेश्चंस आ रहे हैं। हॉरिजॉन्टल पोजीशन पर है लोवेस्ट प्रायोरिटी ग्रुप तो क्या करेंगे? अगर हम एक एक जो है पहले तो एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, एक ऐसा एग्जाम्पल जहां पर जो लोवेस्ट प्रायोरिटी ग्रुप है वो हॉरिजॉन्टल पोजीशन पर आ रहा होगा। जैसे यहां पर देखिए, अब आपके पास चार ग्रुप थे, तो हमने पहले रूल नंबर वन के हिसाब से इसको विड्थ फार्मूला में लिख लिया, सॉरी इसका विड्थ फॉर्म में लिख लिया, यानी मोटी लाइन जो है यहाँ पर बना ली। सेम सेम जो है इसको हमको क्या करना है, इसको पहले रूल नंबर वन के हिसाब से विड्थ फार्मूला में लिख विड्थ लाइन बना लेनी है, मोटी लाइन बना लेनी है। मोटी लाइन बनाने के बाद अब हम नंबरिंग करने की तरफ बढ़ेंगे। तो यहाँ पर जो सबसे बड़ा ग्रुप आपको दिखाई दे रहा है वो सी एल दिखाई दे रहा है, क्योंकि जो सी एल है उसका एटॉमिक नंबर जो है वो सेवनटीन है और इस कार्बन से सीधे जुड़ा हुआ है, इसीलिए ये क्या हो जाएगा, हमारा फर्स्ट प्रायोरिटी ग्रुप हो जाएगा। अब बात करते हैं सेकंड प्रायोरिटी ग्रुप की। तो यहाँ पर देखिए ये वाला कार्बन और ये कार्बन, ये दोनों ही कार्बन कार्बन है जिनके एटॉमिक नंबर छह है, तो यहाँ पे टाई हो गया। लेकिन इस कार्बन पर अब ऑक्सीजन लगा, एक डबल बॉन्डेड ऑक्सीजन, एक सिंगल बॉन्डेड ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर आठ होता है। लेकिन ध्यान दीजिएगा, ये हरे रंग से इसलिए लिखा हुआ है, ध्यान देने वाली बात है, इस कार्बन पे दो हाइड्रोजन के साथ एक बी आर भी लगा हुआ है। बी आर का एटॉमिक नंबर होता है थर्टी फाइव, जबकि ऑक्सीजन का कितना होता है एट। तो इन दोनों में जो बड़ा ग्रुप है वो कौन सा हो गया, ये, क्योंकि बी आर का एटॉमिक नंबर काफी ज्यादा है, तो ये हमारा हो गया सेकेंड प्रायोरिटी ग्रुप। और जो ये अब सिंपल सी बात है, H और इस पे अगर आप देखेंगे तो ये हमारा थर्ड प्रायोरिटी ग्रुप हो गया और ये H जो है हमारा फोर्थ प्रायोरिटी ग्रुप। लेकिन जैसे ही आपने देखा कि फोर वाला जो आपका प्रायोरिटी ग्रुप है वो कहाँ आ रहा है, इस वर्टिकल लाइन पे आ रहा है, यहाँ आ रहा है चाहे यहाँ आ रहा है, दोनों जगह में से कहीं भी आ रहा है, तो इसका मतलब कि वो हमारी तरफ है, एबव the plane है, और ऐसे केस में हम तुरंत आर या एस कॉन्फ़िगरेशन लिखने की कोशिश नहीं करेंगे। ऐसे केस में जहां पर लोएस्ट प्रायोरिटी ग्रुप जो है वो हमारी तरफ टुवर्ड्स अस है, यानी हमारी तरफ पॉइंट आउट हो रहा है, यानी कि वर्टिकल लाइन पर है, तो ऐसे केस में तुरंत आर और एस कॉन्फ़िगरेशन मत लिखिए, बचने की कोशिश कीजिए। और इसमें आपको जो पाथ आप एरो का बना रहे थे, एक से दो, दो से तीन की तरफ जा रहे थे, और अगर राइट साइड जा रहा था तो आर बोल रहे थे, लेफ्ट साइड जा रहा था तो एस बोल रहे थे, ऐसा यहाँ पे तुरंत आप नहीं करेंगे। इसके लिए हम लोग दो सिंपल मेथड्स यूज कर सकते हैं ताकि हम आर और एस कॉन्फ़िगरेशन बता पाए। तो एक तो मेन मेथड है जिस जो कि स्टैंडर्ड बुक्स में आपको मिलेगा, जिसके थ्रू हमने पढ़ाया था जब जब हमने वीडियो बनाया था इस टॉपिक पर डिटेल वीडियो, तो वहां पे हमने वही मेथड बताया था। लेकिन एक बहुत ही आसान सा भी मेथड है, यानी कि कह सकते हैं ट्रिकल मेथड है, वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो ये दोनों सिंपल मेथड्स आइए देखते हैं। तो अगर आपका हॉरिजॉन्टल पोजीशन पर है प्रायोरिटी ग्रुप, तो मेथड वन में हम क्या करते हैं, सिंपली इंटरचेंज कर देते हैं दोनों पेयर ऑफ ग्रुप्स को। एक एक पेयर ग्रुप को नहीं चेंज करेंगे, दोनों जो ग्रुप्स हैं, जो चार ग्रुप लगे हैं उसमें एक एक पेयर है, एक एक पेयर को यानी हॉरिजॉन्टल को वर्टिकल से, वर्टिकल को हॉरिजॉन्टल से क्या हम करते हैं, इंटरचेंज करते हैं। और इस इंटरचेंज की वजह से जो फोर्थ प्रायोरिटी ग्रुप है, जो लीस्ट प्रायोरिटी ग्रुप है हमारा, वो हॉरिजॉन्टल से वर्टिकल लाइन पे आ जाता है। जैसे एग्जांपल ले लेते हैं, यहाँ पर आप इसी का एग्जांपल लेके चल रहे थे, तो देखिए कैसे बदलना है। तो इंटरचेंज करने के लिए हम क्या करते हैं, डॉटेड लाइन इस प्रकार से लिखते हैं और दोनों तरफ तीर बनाते हैं, डबल हेडेड बनाते हैं, यानी इसको यहाँ भेजना है और इस सी ओ एच ग्रुप को हमको कहाँ भेजना है, सी एल की जगह पे देना है। ठीक उसी तरीके से, अच्छा ऐसा भी मत कीजिएगा केवल एक बदलिए, जब भी बदलिएगा तो दोनों को बदलिएगा, दो को बदलना है, यानी कि इस ये एक पेयर हो गया जहां पे एक कहां लगा था वर्टिकल पे, एक लगा था हॉरिजॉन्टल पे, तो हॉरिजॉन्टल वाले को वर्टिकल पे भेजा, वर्टिकल वाले को हॉरिजॉन्टल पे भेजा। ठीक उसी तरीके से यहां पर भी आपको क्या करना पड़ेगा, इंटरचेंज करना पड़ेगा। C H two B R को इस पे भेजना पड़ेगा हॉरिजॉन्टल पे, और एच को कहां भेजना है, वर्टिकल पे। तो जब आप ऐसा करेंगे तो आपको कुछ इस प्रकार से एक स्ट्रक्चर प्राप्त होगा जहां पर ये ग्रुप्स की पोजीशन, दोनों ग्रुप्स की, यानी कि दोनों पेयर ऑफ ग्रुप्स की हमने क्या कर दिया, बदल दिया। ध्यान देने वाली बात यह है कि अगर आप पूरा रोटेट कर रहे हैं, यानी एक ग्रुप को दूसरे ग्रुप से, दूसरे वाले को पहले वाले से, यानी कि ये चारों को अगर पोजीशन आपने चेंज कर दिया तो एक सेम चीज बन रही है, उसमें कॉन्फ़िगरेशन नहीं बदलता। लेकिन अगर आप केवल किन्हीं दो को बदलेंगे तो कॉन्फ़िगरेशन बदल जाएगा, आपका आंसर गलत आएगा। तो हमको जब भी बदलना हो, ये पहले मेथड में हम सिंपल क्या करेंगे, इसको इससे और इसको इसकी जगह पे रख देना है। ठीक उसी तरीके से नीचे में भी ऐसे करेंगे, H को यहाँ भेजा और C H two B R को यहाँ भेजा। तो देखिए अब हमने यही कर दिया, H की जगह पे कौन आ गया, H की जगह पे कौन आ गया, C H two B R, और C H two B R की जगह पे H।
Cl की जगह पर C O H आ गया और C O H की जगह पर Cl आ गया। सिंपल ऐसे ही इंटरचेंज आपको करना होगा। डबल हेडेड तीर बनाते हैं, डॉटेड तीर भी बनाते हैं, ताकि पता चल जाए कि हम इंटरचेंज कर रहे हैं। और इंटरचेंज करने के बाद अब जो स्ट्रक्चर आपने लिखा है इसमें फिर से प्रायोरिटी रूल लगा करके अपना काम कर लीजिए। तो आइए प्रायोरिटी रूल लगा लेते हैं। आप चाहें तो इसको विड्थ में इनको लिख भी सकते हैं, इनको मोटी लाइन से लिख लीजिए क्योंकि ये पता चल रहा है कि अब ये हॉरिजॉन्टल पे है। अब हम सिंपली क्या करेंगे, नंबरिंग करेंगे। तो हमने कहा सबसे बड़ा ग्रुप इसमें कौन सा है, ये हमारा Cl वाला सबसे बड़ा है, ठीक। यहाँ पर जो C H two B R है वो दूसरे नंबर पे है, अभी हम लोगों ने पीछे देखा था और उसका कारण भी बताया था क्यों है। ये हमारा तीसरे नंबर का ग्रुप है और ये हमारा चौथे नंबर का। अब देखिए इस इंटरचेंज की वजह से जो फोर्थ प्रायोरिटी ग्रुप था, जो लीस्ट प्रायोरिटी ग्रुप था, वो कहाँ आ गया, वर्टिकल लाइन पे आ गया, यानी ये पीछे चला गया। अब हम आसानी से एक से दो की तरफ, दो से तीन की तरफ जा सकते हैं। तो अब हम क्या करेंगे, एक से दो और दो से तीन की तरफ इस प्रकार से क्या करेंगे, रोटेट करेंगे। तो जब हम एक से दो, दो से तीन की तरफ रोटेट कर रहे हैं तो ये कैसे रोटेट रोटेशन हो रहा है, एंटी क्लॉकवाइज हो रहा है, क्लॉकवाइज नहीं हो रहा। ये क्या हो रहा है, एंटी क्लॉकवाइज हो रहा है, लेफ्ट साइड में हो रहा है। इसीलिए इस एग्जाम्पल में जो हमने एग्जाम्पल ले रखा है, इसका जो आपका कॉन्फ़िगरेशन होगा वो क्या होगा, एस कॉन्फ़िगरेशन होगा। इसका नाम भी आप चाहें तो लिख सकते हैं, ये है one bromo two chloro propanoic acid. और इसमें हमने हम जब इसका कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे तो हमको बताना होगा कि दूसरे नंबर के कार्बन पर एस कॉन्फ़िगरेशन यहाँ पर मिल रहा है, क्योंकि हमने इसको इंटरचेंज किया, इंटरचेंज करने के बाद जब हमने लिखा तो यहाँ पर एस कॉन्फ़िगरेशन आ गया। लेकिन अगर हम बिना इंटरचेंज के लिख रहे होते तो हमें क्या कॉन्फ़िगरेशन मिलता, ये होता हमारा वन, ये होता हमारा टू, ये होता हमारा थ्री और ये हमारा फोर जो है वो वर्टिकल लाइन पर है। तो अगर हम ऐसे लिख रहे होते तो हम इसको वन से दो, दो से तीन की तरफ जाते तो ये हमें आर दिख रहा था, जो कि सही नहीं है, क्योंकि इसका एग्जैक्ट कॉन्फ़िगरेशन क्या है, एस कॉन्फ़िगरेशन है, क्योंकि हॉरिजॉन्टल लाइन पर हमारा एच आ रहा वो रोक रहा है इस रोटेशन को होने से रोकेगा। और अगर आप सिंपली रोटेट कर देंगे तो आपका जो कॉन्फ़िगरेशन बन करके आएगा वो गलत आएगा, आप आर लिख देंगे, आर सही नहीं है, ये इसका क्या है, एस है। तो हम क्या करते हैं, सिंपली इंटरचेंज कर लेते हैं। दूसरा जो मेथड है वो ट्रिकी मेथड है, बहुत आसान सा मेथड है, ये सबसे आसान मेथड है। ज़्यादातर जगहों पर अगर आप गूगल करेंगे तो आपको अच्छे अच्छे वेबसाइट्स पर या बुक्स पर आ, कई सारे वीडियोस में आपको यही बताया जाएगा कि ये सबसे सिंपल मेथड है और ऊपर वाला मेथड जनरली लोग डिस्कस नहीं करते हैं। ऊपर वाला मेथड जो है वो स्टैंडर्ड बुक्स में मिलता है, थोड़ा सा दिमाग लगाने की जरूरत है। जब हमको स्ट्रक्चर भी लिखना हो तो हमको यहाँ पर रोटेशन कर लेना चाहिए। दूसरा जो मेथड है बड़ा ही सिंपल सा मेथड है भैया, वैसे जैसे पहले कर रहे थे वैसे करिए, वन टू थ्री की तरफ घुमाइए और अगर घुमाने पर आर आपका आ रहा है तो आप जस्ट उसका अपोजिट करके उसको एस करके लिख दीजिए, हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे आर आ ही रहा तो हमने क्या किया, एस लिख दिया। दो ही तरीके की पॉसिबिलिटी है। तो सिंपल क्या करना है, इसमें हम कुछ नहीं करते, हम क्या करेंगे सिंपली पहले यहाँ पर जैसे प्रायोरिटी रूल लिख रहे थे बिल्कुल वैसे प्रायोरिटी नंबरिंग कर लेते हैं। तो यहाँ पर ये हो गया हमारा प्रायोरिटी नंबर वन हो गया, ये वाला नंबर टू था, ये हमारा नंबर थ्री था और ये हमारा नंबर फोर था। तो हम ये क्या किया, वन से थ्री की तरफ जाना है तो हम वन से चले और थ्री की तरफ बढ़ चले, ठीक, जैसे ऊपर अभी चले थे आप। तो वन से थ्री की तरफ हम क्या कर रहे हैं, रोटेट कर रहे हैं, और रोटेशन करने पर हमको आर कॉन्फ़िगरेशन प्राप्त हुआ। लेकिन क्योंकि एच जो है वो हॉरिजॉन्टल पोजीशन पर लगा है, छोटा वाला ग्रुप जो है वो हॉरिजॉन्टल पे लगा है, तो सीधे आर नहीं लिखेंगे। क्या करना है, इसमें हम चेंज कर देंगे अपना रिजल्ट। तो हम इसमें क्या करते हैं कि रोटेट मॉलिक्यूल को कुछ रोटेशन नहीं करना है, केवल एक दो तीन की तरफ जाना है और जाते समय जो भी कॉन्फ़िगरेशन आपको दिख रहा है कि गिनती करने में ये आर एक से तीन की तरफ जाने पर राइट साइड दिख रहा था, क्लॉकवाइज दिख रहा था, आर कॉन्फ़िगरेशन होना चाहिए। तो अब हम सिंपली इसको क्या करेंगे, अपने रिजल्ट को चेंज कर देंगे, इंटरचेंज करके क्या बोल देंगे, हमको आर दिख रहा है, हम बोलेंगे कि यहाँ पर एस कॉन्फ़िगरेशन है, ये एन एस कॉन्फ़िगरेशन के अंतर्गत आ रहा है। यानी आर दिख रहा है तो एस कर लीजिए, एस दिख रहा है तो आर कर लीजिए, कुछ नहीं करना, जो आ रहा है उसको उल्टा कर दो। तो जो सिंपल, कोई बदलाव नहीं करना है स्ट्रक्चर में, एक से तीन की तरफ जाना है। अगर आर मिल रहा था तो एस कर देंगे, एस मिल रहा था तो आर कर देंगे। ये सिंपल, सबसे देखते ही आप बता दोगे कि कौन सा कॉन्फ़िगरेशन वहां पर है। लेकिन ध्यान रखने वाली बात यह है कि फोर्थ प्रायोरिटी ग्रुप जो है अगर हॉरिजॉन्टल लाइन पर होगा तभी आपको या तो इंटरचेंज करना है या तो जो कॉन्फ़िगरेशन आपको दिख रहा है उसको आपको इन्वर्ट कर देना है, उल्टा कर देना है, चेंज कर देना है अपने रिजल्ट को। आर दिख रहा है तो एस, और अगर एस दिख रहा होता तो उसे हम क्या कर देते, आर कर देते। तो यहाँ पे हमें क्योंकि आर दिख रहा है तो इसीलिए हम इसे एस, तो सिंपल हमने कहा यहाँ पे एस कॉन्फ़िगरेशन है, या तो इंटरचेंज करके आपने बताया कि यहाँ पर दूसरे पोजीशन पर एस कॉन्फ़िगरेशन है। तो ये था आज का हमारा वीडियो जहाँ पे मैंने आपसे डिस्कस किया कि जो हमारा Fischer projection होता है, Fischer फार्मूला होता है किसी भी कायरल मॉलिक्यूल का। यहाँ पे एक से ज़्यादा भी कायरल हो सकते हैं, हर एक सेंटर पे आपको सेम चीज़ करनी है। और अगर हॉरिजॉन्टल लाइन पर है तो अपने रिजल्ट को उल्टा कर देना है, और अगर वर्टिकल लाइन पे तो कुछ नहीं, एक से तीन तक सीधे चले जाना है। जो डिटेल है कि आर और एस कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है, इनगॉल प्रीलॉग का जो सिस्टम है प्रायोरिटी का वो कैसे करते हैं, वो हमने पहले पूरा बना रखा है, उसके एग्जाम्पल्स के साथ वहाँ पे बना रखा हुआ है, तो वो वीडियो आप जरूर देख लीजिएगा, तो आपके और भी सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। बाकी Fischer projection में कई बार क्योंकि एग्जाम में भी आता है और हमें मालूम होना चाहिए, ज़्यादातर जगहों पर चाहे हम बायोकेमिस्ट्री पढ़ रहे हो या कोई और सब्जेक्ट पढ़ रहे हो, तो वहाँ पर हमें जो फार्मूला मिलता है वो हमें Fischer projection में ही मिलता है, ग्लूकोज का या अमीनो एसिड्स का, तो वहाँ पर हमको कई बार कॉन्फ़िगरेशन लिखने में दिक्कत आती है, तो शायद इस वीडियो के बाद आपकी वो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स में आप इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और वीडियो को देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। आप हमें यूट्यूब, टेलीग्राम, फेसबुक, हमारा जो ऐप ऐप है प्ले प्ले स्टोर पे जिसका नाम है doctor P K S doctor M P S classes, इन सभी जगहों पर आप हमें फॉलो कर सकते हैं। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।